भारत ने आखिर छह सौ करोड़ रुपए फिर लगाए। इससे पहले चंद्रयान टू मिशन के लिए पूरा खर्चा हुआ था नौ सौ अठहत्तर करोड़ रुपए, जिसमें से तीन सौ पचहत्तर करोड़ रुपए तो लग गए थे G S L V M K three rocket बनाने के लिए, जो रिपोर्ट कहती है। और उसके बाद वो फेल हो गया। फेल होने के बाद भारत ने फिर से छह सौ करोड़ रुपए लगाए। तो कुछ तो हासिल करना चाहता था भारत। चंद्रमा पे ऐसा क्या था जो उसे मिल चुका था पर उसकी पुष्टि नहीं हो रही थी। भारत को क्या अब वो मिल गया है? Chandrayaan थ्री ने एक इतनी बड़ी खुशखबरी दी है जिसने भारत के पूरे लक्ष्य को तो पूरा कर ही दिया, बल्कि दुनिया के लिए भी ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। भारत के लैंडर और Rover को आखिर क्या मिला है चंद्रमा पे। तो वहीं दूसरी तरफ क्या भारत और चाइना का Rover टकराएगा? जानेंगे क्या कुछ चल रहा है स्पेस में। वैसे आपको बता दें, चांद पर दुनिया भर के देश पहुंचने की कोशिश कर चुके हैं, लेकिन अभी Rover की बात करें ना तो दो ही एक्टिव Rover हैं। एक तो चाइना का यूतू टू है और दूसरा है भारत का प्रज्ञान। दो हज़ार उन्नीस से चीन का Rover यहाँ मौजूद है, लेकिन भारत के Rover ने यहाँ पहुंचकर हैरान कर दिया। और सवाल उठता है कि आखिर दोनों Rover हैं कहाँ? दोनों Rover स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, एक तरफ यूतू है, दूसरी तरफ Chandrayaan थ्री का प्रज्ञान है। दोनों के बीच दूरी कितनी है? अठारह सौ इक्यानवे किलोमीटर। दोनों एक दूसरे से एकदम विपरीत छोर में हैं। वैसे अच्छी बात यह है कि ये दोनों ही Rover एक्टिव हैं, दोनों ही छह पहिए वाले हैं, बहुत ज़्यादा घूम फिर सकते हैं। और भारत का विक्रम लैंडर पाँच सौ मीटर तक घूम फिर चुका है। अब सवाल ये उठता है कि भारत के विक्रम लैंडर और प्रज्ञान के पास कुछ ही दिन है। प्रज्ञान के पास सिर्फ चौदह दिन है। ऐसा इसलिए क्योंकि जैसे ही तापमान माइनस एक सौ पचास डिग्री पर पहुंच जाएगा, Rover काम करना बंद कर देगा। क्या प्रज्ञान को वो मिल चुका है जो उसे हासिल करना था, जिसके लिए भारत ने डबल खर्चा करके भी इस अभियान को जारी रखा? तो जो नहीं जानते हैं वो जान लें, ये जो अभियान है ये कोई छोटा मोटा अभियान नहीं है। और उन्नीस सौ साठ में अपोलो मिशन चला नासा की तरफ से, वहाँ से मिट्टी लेकर आई गई और जब वो मिट्टी लाया गया तो उसे परीक्षण किया गया, बताया गया ये मिट्टी बहुत सूखी हुई है, यहाँ पर संभावना नहीं है किसी भी ऐसी चीज़ का, बहुत सूखी हुई मिट्टी है। उसके बाद दो हज़ार आठ में नासा को मिला एक सैंपल जिससे ये लगा कि शायद यहाँ कभी ज्वालामुखी रहा होगा। कहा तो ये भी जाता है, अब ये आरोप है या सच्चाई है ये पता नहीं। दो हज़ार आठ में ही नासा को समझ में आ गया था कि चांद में कुछ है जो बेहद महत्वपूर्ण है और इसलिए नासा ने अपने डार्पा के साथ मिलकर प्रोग्राम बनाने शुरू कर दिए कि हम चांद पर आगे की योजना को लॉन्च करेंगे। नासा के ऊपर यह भी आरोप लगा कि दो हज़ार आठ में उसे बहुत सारी चीज़ें पता चल गई थी, लेकिन उसने बताया नहीं। अब दो हज़ार नौ में संयोग देखिए कैसा होता है, ISRO का चंद्रयान वन जाता है और अपने साथ एक नासा का इंस्ट्रूमेंट लेकर जाता है और वहां से चंद्रयान वन ये बताता है कि यहाँ पर पानी हो सकता है। चंद्रयान वन वहां से ढोल पीटना शुरू कर देता है। कहा तो ये जाता है कि नासा ने इस बात को छिपाया था, पर भारत ने इस बात को छिपाया नहीं और भारत ने इस बात को कह दिया कि चांद पे पानी हो सकता है। जब भारत ने कह दिया तो फिर नासा भी कहने लगा कि हाँ हाँ हो सकता है, हमने भी एक मिशन चलाया था और उस मिशन में हमें लगा था कि शायद साउथ पोल पर, दक्षिणी ध्रुव पर, यहाँ पर बर्फ के गोले हो सकते हैं। अब ये बर्फ के गोले, बर्फ के गोले मतलब चांद पर बहुत बड़ा खजाना, क्यों वो भी बताएंगे आपको। आप स्क्रीन पर आर्टिकल देखिए कितना महत्वपूर्ण है। इन्होंने क्या कहा है, ये है जॉनसन, इनका कहना है कि आशा करती हूँ कि चांद पर आइस मिल जाएगा, बर्फ मिल जाएगा। ग्लोबल स्पेस टेक्नोलॉजी और इन्वेस्टमेंट में ये एक बहुत बड़ी नाम है। ये इस वक्त बी टू समिट में आई हुई है भारत। इसके अलावे आप देखेंगे कि यहाँ एक दूसरा आर्टिकल है जिसमें कहा जा रहा है कि आशा करते हैं चंद्रयान थ्री के लैंडिंग के बाद हमें वाटर आइस के बारे में कोई खबर मिलेगी, कोई जानकारी मिलेगी। इसका मतलब आप क्या समझे? इसका मतलब ये है कि इस चंद्रमा पर पानी की खोज ये बहुत बड़ा कारण था। भारत का जो ये मिशन था जिसमें भारत ने डबल पैसे लगाए, डबल पैसे यूं ही नहीं लगा दिया है, डबल पैसे इसलिए लगाया है क्योंकि एक बहुत बड़े मकसद के साथ चंद्रयान थ्री चंद्रमा पर पहुंचा था और वो था कि हमें सारी चीजों का पता लगाना है, क्या मिनरल्स हैं, क्या खनिज पदार्थ हैं इनकी मिट्टी में, क्या यहाँ पर पानी है और पानी की संभावना है, ये सारी चीज़ें। और अच्छी बात क्या थी? अच्छी बात ये थी कि हम सिर्फ दूर से देख नहीं सकते थे, हमारे पास Rover था। Rover ये जो चल रहा है ये सैंपल इकट्ठा कर सकता है, ये गड्ढे खोद सकता है। ये जो चंद्रयान थ्री है इसके साथ बहुत सारे पेलोड हैं और ये पेलोड का इस्तेमाल करके अलग अलग चीज़ें जो हमें चांद को समझने में मदद करे, जो खनिज पदार्थों का कंपोजिशन है उसे समझने में मदद करे, जो चंद्रमा की धरती के पास इलेक्ट्रॉन और आयन्स हैं उनको समझने में मदद करे, इसके लिए भेजा गया था। अब जैसे ही चंद्रयान थ्री उतरा और चंद्रयान थ्री के बाद विक्रम लैंडर के जरिए यहाँ पर उतर गया हमारा प्रज्ञान Rover, छब्बीस केजी का Rover जो धीरे धीरे मूव कर रहा है। पाँच सौ मीटर तक अभी बताया जा रहा है कि ये यहाँ पर मूव कर चुका है। और आपको बता दें इसने डेटा को कलेक्ट करना भी शुरू कर दिया है, संग्रहित करना भी शुरू कर दिया है। इसी क्रम में एक जगह इसने खुदाई की और खुदाई करने के बाद उसका टेम्परेचर लेना शुरू किया कि आखिर इस जगह का टेम्परेचर क्या है। टेम्परेचर से ही पता चल जाएगा कि यहाँ पर हालात कैसे रहेंगे। पर जैसे जैसे खुदाई हुई, अभी छोटी सी ही खुदाई हुई थी और इस छोटी सी खुदाई ने बहुत बड़ी खुशखबरी दे दी, क्योंकि इस छोटी सी खुदाई में बताया जा रहा है जैसे खुदाई हो रही है वैसे ही टेम्परेचर उस जगह का कम हो रहा है जिस जगह ये खुदाई हो रही है। इसका अर्थ है कि ये जो जगह है, इस जगह में अगर और भी ज़्यादा खुदाई की जाएगी तो यहाँ आपको वाटर आइस मिल जाएगा, यहाँ बर्फ़ मिल जाएगा। बर्फ़ की वजह से ही टेम्परेचर घट रहा है। जैसे जैसे खुदाई हो रही है गड्ढे में टेम्परेचर कम मिल रहा है। मतलब कहीं ना कहीं भारत ने जो अनुमान लगाया था कि यहाँ पे बर्फ़ है और जो शायद नासा को बहुत अच्छे से पता था, वो हो सकता है कुछ दिनों में कंफर्म हो जाए। अभी फ़िलहाल यही कहा जा रहा है कि जैसे जैसे गड्ढे हो रहे हैं वैसे वैसे टेम्परेचर गिर रहा है। अब सवाल उठता है कि आखिर इतना क्या फ़ायदा होने वाला है, तो फ़ायदा बहुत बड़ा होने वाला है। आप ज़रा सोचिए, अगर वहाँ पानी मौजूद है तो बहुत सारी समस्याएं, चाहे एनर्जी की समस्या हो, ड्रिंकिंग वाटर की समस्या हो, ये सारी चीज़ें दूर तो हो ही सकती हैं। साथ ही साथ आगे भविष्य में अगर वहाँ बसना है तो बसने के लिए कौन कौन सी चीज़ें मौजूद हैं, इसका भी अध्ययन अच्छे से हो सकता है। खैर, इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।